नमस्कार दोस्तों, मैं एपी सर आपके अपने channel AP sir has English में स्वागत करता हूँ। दोस्तों, ये पेपर स्टेनोग्राफर का है 2020 का है। फ़िलहाल मैं 2020 से स्टार्ट कर रहा हूँ। हो सकेगा तो मैं आने वाले एक महीने में सारे पेपर करा दूँगा सॉल्यूशन, ऐसे ही दस दस बीस बीस क्वेश्चन या पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन जो भी हो सकेंगे। तो ये क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे और उससे पहले हम आपको एक चीज़ बता दें कि आपको करना क्या है, आप पढ़ेंगे कैसे। तो आपको सिंपली आप स्पीड बढ़ा के देख लीजिएगा, जहाँ पर आपको नहीं समझ में आ रहा है या फिर आपको लग रहा है यहाँ पर मुझे कुछ सीखना है तो वहाँ पर स्पीड डाउन करके या फिर दोबारा फिर से देख सक देख लीजिएगा। नहीं तो आप स्पीड बढ़ा के जनरली इसे देख लीजिएगा, क्योंकि आपका पेपर है, ज़रूर आपने इसे सॉल्व कर लिया होगा अब तक। और अगर आपने नहीं किया है तो फिर ज़रूर प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करें। वैसे आपको एक अनुमान लग जाएगा कि पेपर कैसा आ रहा है, इसका पैटर्न आपको सेट हो जाएगा। तो इस टाइप से हम आपको एक, वैसे हम भी एक कोशिश करेंगे कि पेपर का सोल्यूशन हम दे दें आपको, ज़्यादा से ज़्यादा 2018 का भी दे दें, 19 का भी दे दें, 20 का भी दे दें, जितने भी पेपर हों, दो ही चार पेपर इसके होते हैं, ज़्यादा तो होते नहीं हैं। तो पेपर ही मतलब कहते नहीं, मैं कह सकता हूँ कि मॉडरेट लेवल पे आता है, कोई टफ भी नहीं है, इतना इजी भी नहीं है। तो आप अगर इसे दो तीन बार या चार बार अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर भी फोकस करेंगे आने वाले दिनों में, जो एग्ज़ाम का टाइम अभी एक महीने है, डेढ़ महीने, अगर इस बीच अगर आप प्रीवियस ईयर पर फोकस करेंगे तभी आप अच्छे नंबर्स ला सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हम आपको बताते रहेंगे सोल्यूशन और कैसे पढ़ना है ये भी बताते रहेंगे। हाँ, एक चीज़ मैं कहूँगा कि सोल्यूशन ये वीडियो है जो पूरा देखना, कंप्लीट देखना, भले ही आप स्पीड बढ़ा के देखो लेकिन कंप्लीट देखना, क्योंकि कहाँ पर क्या चीज़ बताई जा रही है ये नहीं पता है आपको, और मुझे भी नहीं पता है मैं कहाँ पर क्या चीज़ बताऊँगा, क्योंकि वो जनरली सडनली दिमाग में आ जाता है, बता देता हूँ। या कोई भी टीचर होता है वो पहले से नहीं डिसाइड कर सकता है कि मैं इस पॉइंट पे ये बताऊँगा, वो तो होता ही नहीं है, हो ही नहीं सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। सबसे पहले सेंटेंस है, इसमें सेंटेंस में हमें एरर फाइंड करनी है। एरर फाइंड करने के लिए देखो, एरर फाइंड करने के लिए अब आपको करना क्या है, आप आप रिवीजन भी करते रहिए। जहाँ भी आप पढ़ाओ, कहीं भी पढ़े होंगे, ज़रूर पढ़े होंगे, किसी न किसी बुक से पढ़े होंगे, कहीं ना किसी न किसी टीचर से पढ़े होंगे, जहाँ से भी आपने पढ़ रखा है उसका आप रिवीजन करिए, कई बार रिवीजन करिए, एक बार रिवीजन नहीं कई बार रिवीजन करिए। और जहाँ भी डाउट हो आप अपने डाउट को क्लेरिफाई करिए अपने टीचर से या फिर जिससे आप समझें उससे। तो इस सेंटेंस को शुरू करते हैं। सेंटेंस में कह रहा है कि we found the world cup final match very excited. Sentence में अगर देखा जाए तो सेंटेंस की पार्सिंग की जाए, पार्सिंग करना अगर आपको आ गया तो फिर आपको ग्रामर भी आ जाएगी, समझ लीजिएगा। पार्सिंग का मतलब होता है कि हर एक वर्ड को पहचानना कि वो वर्ड उस सेंटेंस में क्या मीनिंग कन्वे कर रहा है। ऐसे मैं सेंटेंस की बात करूँ, वी फाउंड, वी सब्जेक्ट हो गया यहाँ पर, फाउंड, फाउंड मेन वर्ब हो गई, found what, found main verb है यहाँ पर, सेकंड फॉर्म है बच्चे, ध्यान रखना, क्योंकि अगर ये फर्स्ट फॉर्म होती तो ये फर्स्ट फॉर्म फाइंड होती है। तो we found, we found, found.
We found the World Cup final match very excited. अब यहाँ पर जो एरर है, आप जैसे दिख रहा है कि एरर फोर्थ पार्ट में है, लेकिन क्या एरर है ये आपको शायद समझ में ना आ रहा हो, मैं समझा दूंगा। और अगर आपको समझ में आ रहा है तो सो फार सो गुड, अगर नहीं आ रहा है तो फिर मैं बताऊंगा आपको। तो इस सेंटेंस में देखना है जो वर्ब एरर है वो हमारी एरर है एक्साइटेड में। एक्साइटेड ध्यान दीजिएगा, एक वर्ड होता है एक्साइटेड और एक वर्ड होता है एक्साइटिंग। अब दोनों में अंतर क्या है? दोनों एडजेक्टिव हैं। जनरली होता क्या है, जो वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है वो एडजेक्टिव बनने का काम करती है, लेकिन कुछ वर्ब्स ऐसी होती हैं जिनके एडजेक्टिव अलग होते हैं और उनकी थर्ड फॉर्म अलग होती है। ये वर्ड ऐसा है जिसकी दोनों एडजेक्टिव होते हैं, यानी एक्साइटेड वर्ड भी एडजेक्टिव है और एक्साइटिंग वर्ड भी एडजेक्टिव है। अब दोनों में अंतर क्या होता है तो दोनों देखिए ज़रा। एक्साइटेड मतलब अगर हम अपने लैंग्वेज में बात करें, सिंपल आपको समझाने के लिए, तो एक्साइटेड किसी लिविंग इंसान के लिए लगाते हैं। आप एक्साइटेड होते हो, कोई और एक्साइटेड होता है, इस टाइप से। एक्साइटिंग वो चीज़ होती है जो आपको एक्साइट करे। आपको समझ में आया होगा शायद कि एक्साइटेड किसी लिविंग इंसान के लिए लगाएंगे और एक्साइटिंग एक नॉन लिविंग थिंग के लिए लगाएंगे। यानी आप जनरल समझ सकते हैं कि एक्साइटेड ये भी एक एडजेक्टिव है। It is an adjective that describes when someone feels happy and enthusiastic about something, वो डिस्क्राइब आपका एक्साइटेड हो जाएगा। जैसे मैं एग्जांपल दूं, अगर आ, कैसे एग्जाम एग्जांपल दे दूं मैं, ही वॉज सो एक्साइटेड। अब मैं कहूँ कि ही वॉज सो एक्साइटेड, वो इतना ज़्यादा एक्साइटेड था कि दैट ही कुडंट स्लीप, कि वो सो नहीं सका। अब वो इतना ज़्यादा एक्साइटेड था, यानी एक्साइटेड होना एक मतलब लिविंग के लिए लगता है ज़्यादातर, हम आप एक्साइटेड होते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को समझिएगा। वहीं पर अगर वर्ड में बात करूँ एक्साइटिंग की, तो एक्साइटिंग जो वर्ड है वो है, ये भी एडजेक्टिव है। अगर मैं बात करूँ इसकी भी तो ये भी एक एडजेक्टिव है। अगर मैं इंग्लिश में इसे बोलूँ it is it is an adjective, that means the something, that means something is making you excited. कोई ऐसी चीज़ जो आपको एक्साइटेड बना रही हो वो आपको एक्साइटिंग हो जाएगी। तो यहाँ पर हमें जो देखना है वो ये चीज़ देखना है कि सेंटेंस में एरर क्या है। एरर यही है कि सेंटेंस में एक्साइटेड ना होकर यहाँ पर क्या होना चाहिए था, एक्साइटिंग। अब यहाँ पर बहुत सारे वर्ड आपको मिल सकते हैं। आप बात करें, जैसे मैं बात करूँ यहाँ पर astonished, astonishing, I was astonished, मैं आश्चर्यचकित था। और एस्टॉनिशिंग परफॉर्मेंस, कितना एस्टॉनिशिंग परफॉर्मेंस था, कितना आश्चर्यजनक परफॉर्मेंस था। तो परफॉर्मेंस के लिए एस्टॉनिशिंग लगा दिया आपने। मैं क्या था, एस्टॉनिश्ड था। तो इस चीज़ को ध्यान देखिएगा। जैसे मैं कहूँ he was astonished, he was astonished at the change in him, कुछ भी लगा दो, at the change in him, उसमें जो बदलाव आया उसको लेकर वो एस्टॉनिश्ड था, आश्चर्यजनक था, आश्चर्यचकित था। फिर मैं बोलूँ एस्टॉनिशिंग के लिए, what a astonishing performance, what a astonishing performance, कितना आश्चर्यजनक अद्भुत परफॉर्मेंस था।
तो इस टाइप से मैं बोल सकता हूँ astonished, astonishing. Hope you understand, आपको समझ में आया होगा एक्साइटेड और एक्साइटिंग में। मैं फिर से बता दे रहा हूँ, एक्साइटेड जो है हम और आप एक्साइटेड होते हैं, लिविंग थिंग के लिए लगाते हैं। एक्साइटिंग वो चीज़ जो हमें एक्साइट करे या वो चीज़ जो हमें हैप्पी करे, इस टाइप से हम लगाएंगे। तो एक्साइटेड और एक्साइटिंग में आप अंतर समझ पाए होंगे। तो यहाँ पर जो एरर थी हमारी वो थी एक्साइटेड में, एक्साइटेड ना होकर यहाँ पर एक्साइटिंग होना चाहिए था। कैसे सेंटेंस फ्रेमिंग होगी? We found the world cup final match very exciting, not excited, very exciting. Moving on next, second number question कह रहा है कि grandfather enjoys to share his child stories. माफ़ करिएगा, माफ़ करिएगा कुछ डिस्टर्बेंस है। एक्चुअली में आजकल कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है ना, तो फिर थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस रहेगा यहाँ पर, तो आप थोड़ा सा एडजस्ट करिएगा। My grandfather enjoys to share his child stories. अब देखिए ये सेंटेंस जो है ये हमें क्वेश्चन में करना है कि ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट का है। सेंटेंस इंप्रूवमेंट के लिए मैं आपको एक ही सलाह दूंगा कि आप ऑप्शन एलिमिनेशन करें। ऑप्शन एलिमिनेशन सबसे बेहतर रूल है, बेहतर मेथड है। Option elimination is one of the best rules, या फिर हम कह सकते हैं option elimination is one of the best ways to solve these kind to solve these kinds of questions. Option elimination सबसे बेहतर रूल होता है। ऑप्शन एलिमिनेट करिए और आप आगे बढ़िए। जैसे मैं सेंटेंस में बात करूँ ग्रैंडफादर, ग्रैंडफादर हमें पता है कि सिंगुलर है, तो जो भी वर्ब आएगी वो सिंगुलर आएगी। तो यहाँ पर हमें ऑप्शन नंबर एक देखें तो एंजॉय लिखा है, वो ऑलरेडी गलत हो जाएगा, तो एंजॉयज होना चाहिए था, यहाँ पर गलत हो जाएगा। Is enjoying to share his childhood, ये थोड़ा ग्रामेटिकली तो सही है लेकिन ये थोड़ा कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से ये गलत जा रहा है। ऑप्शन नंबर फोर, अच्छा जो लिखा है वो गलत क्यों है? वो गलत इसलिए है क्योंकि एंजॉय के बारे में आपको देखना है। एंजॉय एक ट्रांजिटिव वर्ब है, ध्यान रखिएगा। इसलिए कभी-कभी आपने देखा होगा कि एंजॉय के साथ रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लगाते हैं और कभी देखा होगा कि आपको नहीं भी लगाते हैं। तो एंजॉय के साथ अगर उसका ऑब्जेक्ट आया है तो फिर रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन की रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर एंजॉय वर्ड के साथ उसका ऑब्जेक्ट आया है तो फिर रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर एंजॉय वर्ड के साथ उसका ऑब्जेक्ट नहीं दिया गया है तो फिर उसको हमें रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन देना पड़ेगा। जैसे मैं कहूँ he enjoyed, he enjoyed at the party, दो सेंटेंस ध्यान रखिएगा, ही एंजॉयड एट द पार्टी, फिर मैंने कहा ही एंजॉयड द पार्टी। अब इसमें मैंने दो सेंटेंस में एक अंतर किया है, क्या लगा दिया, प्रपोजिशन एट लगा दिया। पहले वाले में मैंने क्या किया, he enjoyed at the party. अब इस सेंटेंस की अगर आप पार्सिंग करेंगे तो जो पार्टी वर्ड आया है, द पार्टी वर्ड आया है, ये इस प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाएगा, एट प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाएगा। एंजॉय का तो ऑब्जेक्ट रहा नहीं, तो इसलिए एंजॉय के बाद यहाँ पर रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन आपको देना पड़ेगा। कैसे, he enjoyed himself at the party, सही हो जाएगा।
दूसरा क्या था, ही इंजॉयड द पार्टी, वो सही है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर इंजॉयड जो है वो वर्ब है और ये ट्रांजिटिव वर्ब है। इसके बाद इसका ऑब्जेक्ट आ गया है, क्या उसने एंजॉय किया, पार्टी को उसने एंजॉय किया। तो सेंटेंस देखिएगा, इस सेंटेंस में हमें देखना है कि ऑप्शन नंबर थर्ड सही है, he enjoy enjoys sharing his childhood stories. तो यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। इस सेंटेंस में हमारा जो बेहतर ऑप्शन है वो थर्ड ऑप्शन है। अच्छा, कई बार आपने देखा होगा कि ये जो रूल है, ये जो कॉन्सेप्ट है, सेंटेंस है, ये नॉन फाइनाइट का है। नॉन फाइनाइट में क्या होता है, टू प्लस वी वन वो भी हमारा नॉन बनने का काम करता है और जो हमारा जीरंड होता है वो भी नाउन बनने का काम करता है। लेकिन टू प्लस वी वन जो है वो कई बार नाउन भी बनती है, वर्ब भी बन जाती है, कुछ भी बन जाता है, लेकिन जो जीरंड होता है वो हमेशा और हमेशा सिर्फ और सिर्फ नाउन ही बनता है, याद रखिएगा। हालांकि इसमें बहुत सारा डिफरेंस है, मैं चाहूँ तो इस पर एक घंटा क्लास ले सकता हूँ इन दो वर्ड पे, लेकिन इतना टाइम तो हम यहाँ पर दे नहीं पाएंगे आपको और ना ही आपके पास इतना टाइम है यहाँ पर, तो आप इसे समझिएगा। अगर डाउट हुआ तो आप कमेंट में ज़रूर बोलिएगा, मैं आपसे किसी दिन वीडियो बना देंगे दो चार दस मिनट का, बीस मिनट का इस पर या फिर नॉन फाइनाइट पे, तो आपको समझ में आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन नंबर देखते हैं। सेंटेंस नंबर थर्ड जो कह रहा है वो कह रहा है कि दिस इज़ द सिटी, ये वो शहर है, दिस इज़ द सिटी, ये वो शहर है, wherever I were born twenty years ago. इस सेंटेंस में देखो गलतियाँ के ऊपर गलती दे रखी हैं, कई गलतियाँ हैं। वेर एवर जहाँ कहीं, अबे भैया पैदा होगे तो एक ही जगह होगे, जहाँ कहीं नहीं, थोड़ा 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 ना होता है कोई। This is the city wherever I were born. अब देखो आई के साथ वर भी लगा दिया जो नहीं लगेगा, लॉजिकल है, कभी नहीं लगेगा। हाँ लगेगा कब, जब कभी आपका जो कंडीशनल सेंटेंस होते हैं उस टाइप में, तो उस टाइम में लगेगा। जनरल सेंटेंस में हम आई के साथ पास्ट में वाज लगाते हैं, वर नहीं लगाते हैं। This is the city wherever, अब देखो वेर एवर तो नहीं लगाएंगे, फिर से मैंने कहा ऑप्शन एलिमिनेशन, जो लिखा है वो गलत है, आपको पता है हंड्रेड परसेंट। फिर देखिए क्या सेंटेंस नंबर एक, हाँ चलिए बात करूँगा एक सेंटेंस पे, दस ऑप्शन नंबर दो पे wherever me were born, ये कौन सा सेंटेंस है भैया, इसको किस गोले का ये सेंटेंस है, वेर एवर मी वर बोर्न। इसको तो समझने के लिए भैया मेरे पास दिमाग नहीं है। Wherever me were born, वाह। थर्ड नंबर नो सब्सटीट्यूशन, नहीं सब्सटीट्यूशन की तो रिक्वायरमेंट है, गलत हो जाएगा। वेर एवर इन, जिसमें आई वर बोर्न, अब अच्छा बोर्न भी यहाँ पर गलत दे रखा है, जिसमें आई बोर्न, जिसमें मैं बर्दाश्त नहीं, इलॉजिकल है, कैसे क्या दे रखा है, अजीबो गरीब ऑप्शन दे रखे हैं। ऑप्शन इसमें एक ही बेहतर है वो तो इसे कोई भी कर सकता था, इतना आसान तरीके से दे रखा है। अच्छा यही सेंटेंस जब कभी मेंस में पूछा जाए, सीजीएल मेंस में पूछा जाए या प्री में पूछा जाए, या मेंस में मैं बात करूँ, बेसिकली प्री में तो ऐसे ही आएगा, मेंस में पूछा जाए तो कैसे ऑप्शन बदल देंगे, बहुत सारे ऑप्शन बदल देंगे। यहाँ पर एक सेंटेंस ऑप्शन दे देगा where where I was born, born वाला कौन सा, B O R N E वाला कर देगा, कन्फ्यूज़न हो जाएगी, क्योंकि आपको पता है ना बियर, बियर की फॉर्म होती है, बियर की दो फॉर्म होती है, एक होती है बियर, अब देखो बियर की जो बेस फॉर्म होती है वो तो बियर ही होगी, बी ई ए आर, लेकिन जो इसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है वो अंतर हो जाता है, सॉरी बेसिकली थर्ड फॉर्म में अंतर हो जाता है। बियर बोर, बोर दोनों की सेकंड फॉर्म होगी, लेकिन थर्ड फॉर्म में बोर्न हो जाएगा आपका पैदा करने वाला बी ओ आर एन, और बी ओ आर एन ई जो ये हो जाएगा ये बर्दाश्त करने वाला हो जाएगा। बर्दाश्त मतलब टॉलरेट करना, इंड्योर करना, इस टाइप में। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। फिर से मैं बता दे रहा हूँ एक बार कि बियर जो बेस फॉर्म होती है वो सेम, सेम होती है, सेकंड फॉर्म में इनकी सेम होती है, लेकिन इनकी थर्ड फॉर्म में अंतर आ जाता है। B O R N born मतलब कि to give birth to young हो जाएगा, किसी को पैदा करना वो हो जाएगा, और बी ओ आर एन ई वाला बर्दाश्त करना वाला हो जाएगा, यानी कि जैसे सफ़र कर दो, इंड्योर कर दो, टॉलरेट कर दो, पुट अप विथ कर दो, इस टाइप से। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अब आते हैं ऑप्शन पे, तो ऑप्शन नंबर हमें पता है कि ऑप्शन नंबर एक ही सही है, वेर एवर I was born. अच्छा ये जो बॉर्न दे रखा है I was born basically passive voice में ही यूज़ किया जाता है। I was born, जहाँ पर मैं पैदा कर, पैदा हुआ था। दिस इज़ द सिटी, ये वो शहर है जहाँ पर मैं पैदा हुआ था। ट्वेंटी ईयर्स अगो। अच्छा ध्यान रखिएगा सेंटेंस में ट्वेंटी ईयर्स अगो है, अगो जब भी किसी सेंटेंस में आ जाए तो सेंटेंस हमेशा पास्ट की बात करेगा, क्योंकि अगो जो है वो पास्ट के बीते हुए एक्शन को दिखाता है, यानी बीते हुए एक्शन को जो दिखाए वो एगो होता है। माफ़ करिएगा डिस्टर्बेंस कुछ ज़्यादा है, थोड़ा सा बर्दाश्त करिएगा। तो this is the city wherever I was born, sorry wherever नहीं, वेर एवर मतलब फिर जहाँ कहीं भी, ऐसा तो नहीं हो जाएगा जहाँ। अच्छा वेर एवर का यूज अगर आप करें तो कैसे करेंगे, wherever you go I will go with you, जहाँ कहीं तुम जाओगे मैं भी जाऊँगा, तो इस टाइप से मतलब हो जाएगा। वेर एवर यू गो, आप कहीं जहाँ कहीं भी जाओगे I will go with you, मैं तुम्हारे साथ जाऊँगा, इस टाइप से। ऑप्शन नंबर फोर्थ रखा है वेर इन। वेर इन का मतलब होता है जिसमें, जिसमें, जिसमें नहीं है। अच्छा इससे रिलेटेड एक वर्ड मुझे याद आ गया जो कि एक क्लोज टेस्ट में पूछा गया था, इस बार के सीजीएल मेंस में था क्लोज टेस्ट में, whereupon, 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 whereupon एक में है, अलग अलग नहीं है, याद रखिएगा। वेयर अपॉन एक में है, अलग अलग नहीं है, इसका मतलब होता है तत्पश्चात। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो एक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन सही हो जाएगा। You must go with the option number one. Moving on next question number fourth, she is the eldest between the four sisters. बात यहाँ पर कर रहा है चार लोगों की, और चार के लिए आपको पता है बिटवीन नहीं लगाते हैं। हाँ बिटवीन हम चार या दो तीन के लिए लगा सकते हैं, कब, जब उनमें रेसिप्रोकल रिलेशन हो। जैसे मैं कहूँ कि द मैच वॉज प्लेड, Between India, Japan, Australia, Sri Lanka, England, इस टाइप से उनके बीच रेसिप्रोकल रिलेशन है, क्योंकि आपको पता है कि एक टाइम में मैच दो ही लोगों के बीच हो सकता है, India Japan, India Australia, India England, India Pakistan, कुछ भी, तो वहाँ पर आप लगा सकते हैं। लेकिन जनरल केस में दो के लिए बिटवीन, दो से ज़्यादा के लिए एमंग और एमंग्स लगाएंगे यहाँ पर। तो इस सेंटेंस में जो एरर है वो आपको पता है ना, she is the eldest between ना होकर यहाँ पर क्या हो जाएगा, शी इज़ दी एल्डेस्ट। अब आर्टिकल द लगा दे रखा है, एल्डेस्ट लगा है और फिर आगे द फोर सिस्टर्स दे रखा है, तो आप एमंगस्ट के साथ जाइएगा। She is the eldest amongst the four sisters. Moving on next, कुछ ज़्यादा इसमें बताने के लिए नहीं है, आगे बढ़ते हैं। सेंटेंस नंबर फाइव बात कर रहा है, ये सेंटेंस जो है हमारा वो जम्बल्ड का है, पैरा जम्बल्ड का। इस सेंटेंस में सेंटेंस देखिए, इसमें देखना है क्या, सबसे पहले मैं आपको चीज़ बता दूं, जैसे सेंटेंस को कभी आप स्टार्ट करिए ऐसे सेंटेंस में तो चारों ऑप्शन पढ़ लीजिए, जो भी चार दे रखे हों या छः दे रखे हों, क्योंकि सीजीएल मेंस में तो छः आते हैं, एक एस वन और एक एस सिक्स, बीच में चार और होंगे। तो आप सेंटेंस सारे ऑप्शन पढ़िए और फिर देखिए कि कौन सा सेंटेंस ऐसा है जो एक स्टैंड अलोन सेंटेंस है, यानी एक ऐसा स्टेटमेंट होगा जो खुद अपने आप को इंट्रोड्यूस कर रहा होगा, उससे पहले किसी कोई और नहीं होगा। और वो सेंटेंस जनरली क्या होता है, जनरली वो प्रॉपर नाउन से स्टार्ट होता है, जैसे किसी इंस्टीट्यूशन के बारे में बात कर रहा हो, किसी इंसान के बारे में बात कर रहा हो, किसी चीज़ के बारे में बात कर रहा हो, वो सेंटेंस होता है। तो वो सेंटेंस ध्यान रखिएगा, प्रॉपर नाउन से स्टार्ट होता है जनरल केस में। तो इस चीज़ में हमें पेयरिंग देखना होता है। अच्छा, यहाँ पर ये तो थोड़ा आसान है, इजी है, कर लोगे आप, लेकिन कभी-कभी मेंस में क्या होता है कि बड़े-बड़े लंबे-लंबे सेंटेंस दे रखे होते हैं, तो सारा तो वैसे ज़रा मिलाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो हम लोग क्या करते हैं कि पेयरिंग करते हैं, जल्दी ग्रुपिंग करते हैं, कौन सा कौन सा किसके बाद आ सकता है। जैसे मैं सेंटेंस में बात करूँ, एज द नाइट एडवांस्ड, जैसे रात बढ़ी, अब देखो एज दे रखा है, कंजंक्शन ऑफ रीजन है, क्योंकि जैसे ही रात आप रात बढ़ी, स्वामी इज फेयर्स डिपेंड, स्वामी का जो डर था वो गहरा गया, बढ़ गया। भाई क्यों डर गए वो, क्या हुआ ऐसा, तो पढ़ते हैं। The most haunting was how his friend Mani had seen the devil in the banyan tree. सबसे उसमें से सबसे जो हॉन्टिंग था, डरावना था, वो ये था कि उसके जो दोस्त मनी ने क्या देखा था, एक डेविल देखा था। कहाँ पर देखा था, बनियान ट्री में देखा था। इस चीज़ में सी ऑप्शन कह रहा है कि he began to think of all the ghost stories he had heard in his life, और उसने सोचना स्टार्ट कर दिया, किस चीज़ के बारे में सोचना स्टार्ट कर दिया, सारी घोस्ट स्टोरीज़ के बारे में जो उसने सुन रखी थी अपनी ज़िंदगी में। Mani's face had gone white as a ghost before he had fainted. Fainted means होता है बेहोश हो जाना। तो हमें पता देखना, यहाँ पर ये चीज़ देखनी है कि यहाँ पर हमें पेयरिंग करना है, सी के बाद बी ही आएगा, सी ऑप्शन के बाद बी ही आएगा, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि he began to think of all the ghost stories he had heard in his life. उसमें से क्या सबसे डरावनी थी, उसमें से सबसे ज़्यादा डरावनी ये थी कि उसके दोस्त मनी ने देखा था, क्या देखा था, एक डेविल देखा था, कहाँ पर, बनियान ट्री। ये तो भाई वही गांव वाला एरिया हो गया, जंगल वाला।
लोग भूत वहाँ भी देखते थे, ऐसा पहले कहते थे। हमारे यहाँ तो हमारे दादा भी बताते रहते थे कि हम लोग तो भूतों के साथ पानी ऐसा ऐसा करते रहते थे, पता नहीं क्या क्या करते रहते थे वो लोग, काम करवाते थे खेतों में, ऐसा भी होता था। लेकिन पहले के लोग डरते नहीं थे, अब लोग डर रहे हैं, हम लोग डर रहे हैं, बहुत लोग डर रहे हैं। तो ये खास वैसे ये हर कोई जानता होगा, हर किसी के साथ ऐसी बातें ज़रूर जुड़ी होंगी, कोई ना कोई किसी न किसी माध्यम से सुना ही होगा कि पहले के लोग ऐसे थे वैसे थे। चलिए, तो इसमें हमें देखना है कि हमारा जो ऑप्शन पेयर बन रहा है वो सी के साथ बी बन रहा है, सी बी, और हमें देखना है कि सी बी किसमें है, सी के बाद बी किसमें है, तो सी के बाद बी हमारे पास दो ही ऑप्शन है। अब देखो दो ऑप्शन हमारे एलिमिनेट हो गए, ख़त्म हो गए। अब हमें देखना है कि सेंटेंस क्या ए से स्टार्ट हो रहा है, बिल्कुल ए से स्टार्ट हो रहा है, हाँ दोनों में ए से स्टार्ट हो रहा है। अब हमें देखना है कि ए के बाद डी आएगा या ए के बाद सी आएगा। ए के बाद डी नहीं आ सकता है, क्यों? क्योंकि Manish face had gone white as a ghost before he had fainted, इसके बाद क्या आ रहा है, बी आ रहा है, तो फिर यहाँ पर हमें ए के बाद डी लाना पड़ेगा, सॉरी ए के बाद सी लाना पड़ेगा। क्यों? सेंटेंस में यहाँ पर स्वामी है, स्वामी का जो प्रोनाउन होगा वो ही हो जाएगा। स्वामी यहाँ पर प्रॉपर नाउन है, किसी इंसान का नाम होगा और उस, वो उसका जो प्रोनाउन होगा वो ही हो जाएगा। तो हम यहाँ पर ए के बाद सी आ जाएगा, तो जनरली ए के बाद सी आ जाएगा। आंसर आप दो मिनट में या दो सेकंड में भी कर सकते थे ऐसा आंसर। दो मिनट मैंने बहुत बोल दिया, दो सेकंड, दो मिनट में कर रहे हो तो फिर आप बहुत गलत कर रहे हो, दो मिनट में तो करना ही नहीं, दो सेकंड में हो जाएगा। तो वहाँ पर ऑप्शन जो हो जाएगा वो आपका दो नंबर यानी ए सी बी डी सही हो जाएगा। क्यों सही है फिर से एक बार समझिएगा, मैं फिर से बता दे रहा हूँ। जनरली आप देखिए क्या कि एक ऐसा स्टेटमेंट ढूंढिए जो स्टैंड एलोन सेंटेंस हो, जिससे पहले कोई और उसके बारे में बात ना किया हो, और फिर देखिए वो जनरल वो प्रॉपर नाउन के बाद प्रॉपर नाउन से स्टार्ट हो रहा होगा। अच्छा ध्यान दीजिएगा, जब भी किसी सेंटेंस में नाउन, अगर दो सेंटेंस है, एक में प्रोनाउन यूज हुआ है, एक में उसका नाउन यूज हुआ, तो हमेशा नाउन वाला पहले आएगा फिर प्रोनाउन आएगा, क्योंकि नाउन की जगह पर ही प्रोनाउन यूज करते हैं। तो ध्यान रखेंगे इस चीज़ को ना। हाँ, आगे बढ़ते हैं। सिक्स नंबर कह रहा है कि when did you came back. अब देखो यहाँ पर पहले गलती मिल गई कि डिड के साथ जब भी do does did हो, ये इसके साथ हमेशा वर्ब की we one form आती है, सेकंड फॉर्म नहीं आती है। तो when did you came back ना होकर क्या हो जाएगा, when did you come back, when did you come back, तुम कब आए थे, कहाँ से, from your holiday in Mauritius. तो यहाँ पर डिड के साथ यहाँ पर ध्यान दीजिएगा वर्ब की we one form लगाएंगे। इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, when did you come back, came back नहीं कम बैक। कम की second form came, third form come होती है। ऐसे ही बीकेम की बिकम, बिकेम, बिकम।
तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, when did you come back, ना कि came back. Option number third गलत हो जाएगा। यहाँ पर क्या होना चाहिए था, when did you come back, C O M E. Moving on next, कुछ ज़्यादा बताने के लिए इसमें नहीं है। सेवन नंबर क्वेश्चन बड़ा अच्छा है, ध्यान दीजिएगा। I went to the bank to withdraw, मैं बैंक गया, क्या करने के लिए बैंक गया, विड्रॉ करने के लिए। क्या विड्रॉ करने के लिए, मनी विड्रॉ करने के लिए। मनी कैसा नाउन है, अनकाउंटेबल नाउन है, सभी को पता है अनकाउंटेबल नाउन। अनकाउंटेबल नाउन क्या नाउन होते हैं, वो नाउन जिसे आप काउंट नहीं कर सकते हो, the noun that can not be counted. माफ़ी चाहूँगा डिस्टर्बेंस के लिए। शुरू करते हैं, आगे बढ़ते हैं। इस सेंटेंस कह रहा है कि I went to the bank to withdraw dash money. देखो मनी यहाँ पर हमें अनकाउंटेबल नाउन है, हमें पता है कि वो नाउन जो नाउन काउंट नहीं किए जा सकते हैं वो अनकाउंटेबल नाउन होते हैं। The noun that can not be counted, वो हमारे अनकाउंटेबल नाउन होते हैं। मनी यहाँ पर अनकाउंटेबल नाउन है और हमें यहाँ पर यूज करना है एक डिटर्मिनर। अब डिटर्मिनर यहाँ पर देखना है हमें, ऑप्शन देखना है फ्यू। हमें पता है कि फ्यू जो डिटर्मिनर होता है ये काउंटेबल नाउन के साथ आता है और हमेशा इसके बाद जो नाउन आता है वो प्लूरल फॉर्म में आता है। फ्यू और फ्यू द फ्यू के बारे में आपने पढ़ रखा होगा। नन तो नहीं लगाएंगे क्योंकि मनी यहाँ पर अनकाउंटेबल है, नन नहीं लगा सकते हैं उसके साथ क्योंकि नन भी हमारा काउंटेबल नाउन के लिए ही आता है। एनी लगा सकते हैं, लेकिन एनी का आपको पता है कि यूज हम सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव सेंटेंस में करते हैं। ज़्यादातर केसेस में हम नेगेटिव केस में करते हैं, एनी का यूज हम पॉजिटिव में भी कर सकते हैं कब, लेकिन उस केस में उसका मीनिंग हो जाता है ऑल। हालांकि ये थोड़ा हायर लेवल का है, जब भी मैं मेंस की बात करता हूँ तब उसमें आपको ये समझाता हूँ कि एनी का यूज हम पॉजिटिव वे में भी कर सकते हैं, तब उसका मतलब होता है ऑल। तो उसको कभी आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पर यूज करेंगे सम, क्योंकि वो गया था तो पैसा विड्रॉ करने गया था तो कुछ पैसा तो विड्रॉ करेगा। अच्छा, यहाँ पर ये ध्यान रखना कि सम जो एक ऐसा डिटर्मिनर है, ये डिटर्मिनर ऐसा है जो काउंटेबल नाउन और अनकाउंटेबल नाउन दोनों के साथ लग सकता है। आई रिपीट, सम डिटर्मिनर एक ऐसा डिटर्मिनर है, सम हो गया, ऑल हो गया, और भी है ऐसे मैं बता रहा हूँ। सम डिटर्मिनर है जो यहाँ पर ये काउंटेबल नाउन और अनकाउंटेबल नाउन दोनों के साथ यूज़ किया जा सकता है। अगर इसके बाद अनकाउंटेबल नाउन आ रहा है तो हमेशा सिंगुलर आएगा, क्योंकि आपको पता है अनकाउंटेबल नाउन हमेशा सिंगुलर ही होते हैं। और अगर इसके बाद काउंटेबल नाउन आ रहा है तो हमेशा प्लूरल आएगा। याद रखिएगा, I have some friends, I have some friends, I have some money, मेरे पास कुछ पैसा है, मेरे पास कुछ दोस्त हैं। ध्यान रखना इस चीज़ को। तो यहाँ पर हमें बेहतर ऑप्शन जो हो जाएगा वो फोर्थ हो जाएगा। एनी का यूज हम क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि सेंटेंस यहाँ पर नेगेटिव नहीं है, अफर्मेटिव सेंटेंस है, याद रखिएगा।
अब जैसे मैं बोलूँ I do not need some money या फिर एनी मनी, तो अब यहाँ पर एनी मनी हो जाएगा। I do not need any money. Moving on next question number 8, my mom's cake always make me make my mouth water. मेरे मॉम्स, मेरे मम्मी जो मम्मी केक बनाती हैं वो केक जो हमेशा मेरे माउथ, कहते नहीं, मुँह में पानी ला देता है, मेरे मुँह में पानी ला देता है। तो इस सेंटेंस को देखिएगा। अब इस सेंटेंस में एरर क्या है? अच्छा सॉरी सॉरी, इस सेंटेंस में एरर नहीं देखना हमें, यहाँ पर ईडियम है, ये ईडियम है, मेक माई माउथ वाटर, अरे तो सब सबको पता है, मुँह में पानी आ जाना। मतलब मुँह में पानी कब आता है? जब कोई चीज़ अच्छी आपको डिलीशियस दिख जाए, जैसे जलेबी चैनल लोग जलेबी के बारे में कहते हैं कि जलेबी देखो पानी आ जाता है मुँह में। मुँह में पानी तो कई तरीके से आ सकता है, लोग इमली खा रहे हो तभी मुँह में पानी आ जाता है। तो मुँह में पानी आने के लिए तो हज़ार तरीके हैं, पता नहीं लोगों को कैसे कैसे मुँह में पानी आ जाता है, पता नहीं, ध्यान रखिएगा इस सेंटेंस को। वैसे इस सेंटेंस में इसका ईडियम है, ईडियम बड़ा ही आसान है। मेक माई माउथ वाटर मतलब are very something that is something, uh, that is very interesting या फिर अपेटाइजिंग, बहुत ही अच्छी हो कोई ऐसी चीज़। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो सेकंड हो जाएगा, are very tasty and appetising. Appetising मतलब वो ऐसी चीज़ जैसे एपेटाइज भूख बढ़ाने वाली। ऐसे मैं कहूँ कि ऐसे ऐसे वर्ड बना एपेटाइट, एपेटाइट वर्ड भूख के लिए लगाते हैं। कौन सी भूख? खाने वाली भूख नहीं, कुछ गेन करने की भूख, कुछ अचीव करने की भूख, उस टाइप की भूख एपेटाइट बोलते हैं। जैसे मैं बोलूँ Virat Kohli has a great appetite for making great runs, मतलब बहुत ज़्यादा उसकी भूख है, अंदर भूख है रन, रन बनाने की, कोई भी खिलाड़ी है खिलाड़ी की, तो इस टाइप से एपेटाइट वर्ड यूज होता है। आगे बढ़ते हैं, moving on question number 9, थोड़ा जल्दी करते हैं। आगे सेंटेंस से दे रखा ही इग्नोर्स एवरीवन, वो हर किसी को इग्नोर करता है। क्यों इग्नोर करता है? इन द ऑफिस, ऑफिस में, कहाँ पर? ऑफिस में। एंड बिहेव्स, और बिहेव करता है, और व्यवहार ऐसे करता है, behaves like a stuffed shirt. अच्छा यहाँ पर भी ईडियम देखना, स्टफ्ड शर्ट क्या होता है, बहुत ही अच्छा ईडियम है ये। कई बार इससे पहले भी एक बार शायद मैंने सी डी एस के एग्ज़ाम में देखा था, आ, पेपर ही डिस्कस करा था, उसमें भी ये इस टाइप, हाँ शायद इसी टाइप का था, स्टफ्ड शर्ट था या इसी टाइप से कुछ था एक, मतलब एक ऐसा इंसान जो बड़ा ही ऑब्सोलीट हो, पुरा, मतलब पुराने ख्यालात वाला। जैसे अब आजकल ज़माना क्या है, पार्टी एक फैशनेबल पार्टी चल रही हो और उसमें कोई ऐसा इंसान आ जाए थोड़ा अजीब तरीके से पहन रखा हो कपड़े, ओल्ड फैशन में हो या फिर कैसे भी हो, मतलब एक पैम्पस कह सकते हो, हाँ पैम्पस पर्सन कह सकते हो, पम्प, पैम्पस वे में, तो उसे आप बोल सकते हो उस टाइप से।
ओल्ड फैशन बेसिकली बोल सकते हो। Someone who is very formal, pompous and think that he is very important, मतलब इस स्टफ्ड शर्ट होता है। ऐसे एक इसका सिनोनिम, हाँ याद आ गया, वो सिनोनिम नहीं था, मैं इसे बोल सकता हूँ, एक वर्ड था stick in the mud, stick in the mud, ये आया था सी डी एस में, और इसी का ये सिनोनिम हो सकता है I stuffed shirt, I stuffed shirt मतलब एक ओल्ड फैशन चीज़ हो। Someone who is very formal, pompous and thinks that he is very important, मतलब ध्यान रखिए इस चीज़ को, ये ईडियम है, याद रखने पड़ेंगे आपको। तो इसमें जो आपका बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा वो पॉम्पस पर्सन हो जाएगा, stuffed person. Moving on next, humble person नहीं होगा। हम्बल मतलब जानते हैं ना, बहुत ही दरिया दिल इंसान। ओबीज, ओबीज मतलब मोटा, मोटा पर्सन थोड़ा ना, मोटा भाई थोड़ा ना है। स्टबर्न पर्सन मतलब जिद्दी, जिद्दी नहीं है। Moving on next, no sooner did she start. देखो जब भी सेंटेंस स्टार्ट नो सूनर से स्टार्ट होगा। और भी वर्ड हमारे एडवर्ब, एडवर्ब हैं जो अगर एडवर्ब से स्टार्ट हो रहे हैं तो उन्हें पार्शियल इन्वर्जन लगता है। पार्शियल इन्वर्जन मतलब कि सिर्फ और सिर्फ हेल्पिंग वर्ब, सिर्फ और सिर्फ हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट के पहले दे रखी होगी, मेन वर्ब सब्जेक्ट के बाद में दे रखी होगी। अगर फुल इन्वर्जन होगा, जैसे कंप्लीट इन्वर्जन बोलते हो, तो उसमें आप हेल्पिंग वर्ब, मेन वर्ब जो भी हो सब सब्जेक्ट के पहले होती है। लेकिन जो पार्शियल इन्वर्जन होते हैं, हाफ इन्वर्जन होते हैं, उन्हें, उनमें सिर्फ और सिर्फ हेल्पिंग सब सिर्फ और सिर्फ हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट के पहले होगी, क्योंकि यहाँ पर इन्वर्जन अधो आधा हुआ है। आधा मतलब कि सिर्फ और सिर्फ हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट के पहले आई, इसलिए हाफ इन्वर्जन हुआ। याद रखेंगे कैसे रखेंगे, कैसे याद रखेंगे कि या हाफ इन्वर्जन यानी कि पार्शियल इन्वर्जन तब इन्वर्जन होता है जब सिर्फ और सिर्फ हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट के पहले आए, मेन वर्ब सब्जेक्ट के बाद में जहाँ पर उसका पोजीशन होती है। तो no sooner did she start, ज्यों ही उसने स्टार्ट किया, क्या स्टार्ट किया, रनिंग, दौड़ना। स्टार्ट के साथ बड़ा अच्छा ध्यान दीजिएगा, स्टार्ट रनिंग, ज्यों ही उसने दौड़ना स्टार्ट किया, देन नो सुनर के साथ देन आता है, ठीक है। Then she tripped and fell, then she tripped and fell, ज्यों ही उसने दौड़ना स्टार्ट किया था त्यों ही वो क्या हुआ, ट्रिप्ड, ट्रिप्ड। अच्छा ट्रिप्ड के कई मीनिंग होते हैं, याद रखना। ट्रिप्ड का मतलब होता है आप मिस्टेक करना, गलती करना, स्लिप हो जाना, स्टम्बल हो जाना। स्टम्बल मतलब ना लड़खड़ा के गिर जाना, इस टाइप से। तो ज्यों ही उसने दौड़ना स्टार्ट किया त्यों ही वो लड़खड़ा के गिर गई, लड़खड़ाई और गिर गई। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, तीन दोनों फॉर्म यहाँ पर सेकंड फॉर्म है, स्ट्रिप्ड सॉरी ट्रिप्ड यहाँ पे भी सेकंड फॉर्म है, फेल भी सेकंड फॉर्म है किसकी, फॉल की। तो no sooner did she start, जो कि सेंटेंस हमारा जो मेन क्लॉज है वो पास्ट इंडेफिनिट में है, डिड से पता चल रहा है। No sooner did she start running than she tripped and fell. तो सेंटेंस में कोई इंप्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है, सब सेंटेंस पूरी तरह से सही है। और जो ऑप्शन दे रखे हैं वो सही भी नहीं है, क्योंकि देखो सेकंड ऑप्शन में दे रखा है ट्रिप, जो कि हमें पता है कि सेंटेंस जो बात कर रहा है वो पास्ट की बात कर रहा है, तो यहाँ पर प्रेजेंट कैसे हो सकता है। और फिर ट्रिप एंड फेल तो कोई कॉम्बिनेशन नहीं, क्योंकि एंड आपका आपको पता ना है कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन होता है, दोनों टाइप के, दोनों तरफ सेम टाइप के पार्ट्स ऑफ स्पीच को कैरी करता है।
तो ट्रिप नहीं होगा। यहाँ पर सेकंड में कह रहा है कि थर्ड में sorry, and she was tripped, और उसको लड़खड़ा दिया गया था, नहीं ऐसा मीनिंग गलत अजब अजीब आ रहा है, इसका पैसिव मीनिंग दे रहा है, ऐसा नहीं है, वो खुद लड़खड़ा गई थी, मीनिंग गलत हो जा रहा है। व्हेन शी ट्रिप्स, अच्छा ये तो प्रेजेंट इंडेफिनिट हो गई, प्रेजेंट इंडेफिनिट जब उसकी बात करता है, हैबिट की बात करता है कि वो लड़खड़ाती है और गिरती है, ऐसा थोड़ा ना है। तो सेंटेंस में कोई ऑप्शन सही नहीं है, इसलिए ऑप्शन आपका वैसे भी ऑप्शन जो लिख रखा है वो हंड्रेड परसेंट सही है, तो सेंटेंस में कोई इंप्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है, no improvement. Moving on next question number eleven, given the four sentence. अब देखो इसमें भी हमका पैरा जंबल है, इसमें भी हमें ऐसी देखना है कि जंबल देखना है। अब देखो इसमें लिखा है Ahimsaka had been the most promising disciple at Takshashila, तो बड़ा अच्छा सेंटेंस है, भी ध्यान रखिएगा। सेंटेंस में स्टार्ट देखो हमारा यही होगा अहिंसका के बारे में, क्योंकि स्टैंड अलोन सेंटेंस है और इस सेंटेंस से स्टार्टिंग हो रहा है, तो यहाँ से सेंटेंस हमारा ए से ही स्टार्ट होगा। अब देखना हमें कि ए के बाद सी आएगा या ए के बाद बी आएगा, ए के बाद डी आएगा, क्या देखना है। तो हमें देखना है कि यहाँ पर जो सर आया है, फिर इसके बाद लिखा है his guru was so impressed. अब देखो उसका जो गुरु था बहुत ही इम्प्रेस्ड था, किस चीज़ को लेकर इम्प्रेस्ड था, with him that he asked other disciples to emulate him. Emulate मतलब कि कॉपी करना, नकल मतलब कॉपी करना, उसके जैसा बनना, किसी के जैसा बनना, इस टाइप से। तो यहाँ पर जो ऑप्शन दे रखा है वो ए सी डी बी ही बेहतर है, ए के बाद सी आएगा और ए के बाद सी हमारे पास सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन दो नंबर है और कहीं है ही नहीं, तो ए के बाद सी ऑप्शन मारो, आगे बढ़ जाओ। मॉर्टल मतलब वो इंसान जो नश्वर हो, यानी कि सबकी मृत्यु हो, वो वाला मॉर्टल होता है। कोई इमॉर्टल, अच्छा मॉर्टल का एंटोनिम इमॉर्टल हो जाएगा, जो कभी मरे ना वो इमॉर्टल, जो मर जाए वो मॉर्टल, जो ख़त्म हो जाए वो मॉर्टल। पेरिशेबल इसका सिनोनिम हो सकता है मॉर्टल का, पेरिशेबल हो जाएगा, डेडली हो जाएगा, फेटल हो जाएगा, इस टाइप के सिनोनिम हो सकते हैं इसके। तो यहाँ पर हमें दिखाना क्या है, सिनोनिम ही दिखाना है, सिनोनिम बताना है हमें, सिनोनिम मतलब पर्यायवाची बताना है। मॉर्टल के जैसा कौन सा वर्ड में है चारों ऑप्शन में, तो डेडली है, डेडली। ऑप्शन नंबर एक क्या मतलब क्या होता है, बिनाइन। बिनाइन इंसान बड़ा ही पॉजिटिव और अच्छा होता है, जेंटल इंसान होता है, काइंडली होता है, काइंड हार्टेड होता है, अमीएबल होता है, फ्रेंडली होता है, गुड नेचर्ड होता है, बिनाइन इंसान। जेंटल, बिनाइन जेंटल सिनोनिम हो जाएंगे। लाइवली मतलब बहुत ही, बहुत ही दरिया, मतलब बहुत ही क्या बोलते हैं, मस्त वाला इंसान, लाइवली, हैप्पी गो लकी वाला, जीवंत आदमी, लाइवली, हैप्पी गो लकी। तो इसका सिनोनिम से देखना था हमें, मॉर्टल का सिनोनिम डेडली हो जाएगा। Moving on next, she exclaimed with sorrow that she had fared poorly in the exam. अच्छा ये सेंटेंस में हमें क्या दिखाना है, नरेशन दिखाना है, चेंज करना बड़ा ही आसान होता है। ऑप्शन नंबर एक सही है, she said alas how poorly have I fared in the exam. अच्छा ऑप्शन नंबर सी बी गलत क्यों है, हाउ आई हैव नहीं, इंट्रोगेटिव फॉर्म में रखना पड़ेगा आपको, आई हैव फेयर्ड नहीं, ये भी नहीं है भाई, सारे ऑप्शन गलत है। थर्टी नंबर का ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। Moving on next, फोर्टी नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि I study in, sorry, I study on vehicular pollution. अब देखो I study हमारा यहाँ पर मेन सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट हमारा क्या है, आ स्टडी, आ स्टडी एक अध्ययन, एक अध्ययन बात कर रहा है। और इसके बाद जो प्रीपोजिशन ऑन आया है वेहिकुलर पोल्यूशन, यह उसका ऑब्जेक्ट हो जाएगा प्रीपोजिशन का। तो जो हमारा सेंटेंस का मेन सब्जेक्ट है वो आ स्टडी है, इसलिए जो वर्ब आएगी वो सिंगुलर आएगी। Is revealed नहीं होगा क्योंकि उसको रिवील किया जाता है, नहीं, हैज़ रिवील्ड, उसने किया है रिवील, तो रिवील किया है तो हैज़ रिवील्ड हो जाएगा। यहाँ पर हैव नहीं होगा, हार आर नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि सेंटेंस का सब्जेक्ट जो है वो सिंगुलर है, या तो इज़ होता या हैज़ होता। इज़ क्यों नहीं होगा, क्योंकि इज़ रखने से सेंटेंस पैसिव बन जाएगा, जो पैसिव नहीं है एक्टिव में होना चाहिए इसे। एक्टिव में होने के लिए यहाँ पर हैज़ बेस्ट ऑप्शन है। Moving on next, dejected. Dejected मतलब कि बोलो ना ठुकराया हुआ, ठुकरा के मेरा प्यार, वो गाना याद आ गया ना, ठुकराया हुआ, डिजेक्टेड। इसमें हमें आके देखना है एंटोनिम देखना है, यानी इसके अपोजिट कौन सा वर्ड होता है। तो आपको पता ना डिजेक्टेड निराश वर्ड के तो दुनिया में सबसे ज़्यादा वोकैब्स हैं। निराश, उतनी ज़्यादा वोकैब्स तो आपकी हैप्पी की नहीं होंगी, खुशी होने की उतनी ज़्यादा वोकैब नहीं होंगी, लेकिन निराश होने के कहते हैं नहीं, निराश होने के तो बहुत सारे चीज़ें हैं, बहुत सारे दायरा है, बहुत बड़ा दायरा है। वैसे ही निराश होने की दुनिया में से बहुत ज़्यादा वोकैब है, हद से ज़्यादा वोकैब है। अगर आप गूगल पे डालें डिजेक्टेड वर्ड तो आप देखेंगे लाइन लगी है वर्ड्स की, इतने ज़्यादा वर्ड्स हैं। चाहे कोई भी वर्ड ले लो, डाउन हार्टेड ले लो, डिस्पॉन्डेंट ले लो, क्रेस्ट फॉलन ले लो, डिप्रेस्ड ले लो, डोलफुल ले लो, डाउन इन द माउथ ले लो, हैवी हार्टेड ले लो, ग्लूमी ले लो, फॉरलॉन ले लो, मेलनकॉलिक ले लो, सॉरोफुल ले लो। एक वो बड़ा अच्छा वर्ड है वू बी गॉन, वू बी गॉन बड़ा अच्छा वर्ड है वू बी गॉन। इसकी मैं स्पेलिंग बोल दे रहा हूँ, W O E B E G O N E, woebegone. कई बार पूछा गया है मेंस में, वू बी गॉन मतलब क्या होता है, बड़ा ही डिजेक्टेड इंसान, निराश, हतोत्साहित इंसान, ठुकराया हुआ इंसान, मारा हुआ इंसान, इस टाइप से डिजेक्टेड। डिजेक्टेड से आपको कुछ याद आ रहा होगा, डिजेक्टेड लवर भी होते हैं, नहीं डिजेक्टेड लवर नहीं, जिल्टेड लवर बोलते हैं उन्हें, ध्यान रखिएगा, जिल्टेड लवर, ठुकराए हुए लवर, जिल्टेड। उसे डिजेक्टेड बोलेंगे, हाँ डिजेक्टेड बोल सकते हैं, लेकिन जिल्टेड बोलिएगा। तो जो मैंने आपको सिनोनिम्स रिपीट कराए हैं, ये आप फिर से आप इसे पढ़ लीजिएगा। तो इसमें जो हमें दिखाना है वो एंटोनिम दिखाना है। डिजेक्टेड मतलब बड़ा निराश, तो चेयरफुल मतलब बड़ा ही खुश, चेयरफुल हो जाएगा। डोलफुल निराश, मूडी, मूडी जानते हो ना, मरोज मतलब बड़ा ही निराश, खिन्न, तो चेयरफुल इसका एंटोनिम हो जाएगा। Moving on next, फिर से हमें देखना है क्या डायरेक्ट इनडायरेक्ट आसान है। Father asked the mechanic how much he had to pay for the repairs. Father said to the mechanic, इसका समय नरेशन में बदलना था, how much have I to pay for the repairs. Option number second सही हो जाएगा। एक्टिव पैसिव नरेशन में तो कुछ खास देखना ही नहीं होता। अगर आपको डाउट हो कमेंट में करिएगा, मैं आपको इसके बेस्ट तरीके बता दूंगा। मुझे लगता है जहाँ तक कि आप तैयारी कर रहे हैं तो एक्टिव पैसिव और नरेशन बड़े ही आसान होते हैं। अगर आप किसी को डाउट हो रहा हो तो फिर ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट में कि इन पे भी टाइम दिया जाए। मैं जनरली इन पर टाइम नहीं दे रहा हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि आपको आ रहा है। अगर नहीं आ रहा है तो आप बेधड़क आप पूछ सकते हैं क्योंकि आपको एग्ज़ाम देना है। और हाँ, ध्यान दीजिएगा, पढ़ना आपको है, किसी को ये मत समझना कि वो मेरा, मैं पूछूंगा तो मेरी इंसल्ट होगी। इंसल्ट क्या, मेरी इज्जत है ही क्या है। इज्जत तब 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 बनेगी जब आप एग्ज़ाम क्वालिफाई करोगे। तो पूछते रहिए जो भी आपको डाउट हो, जहाँ भी डाउट हो, जैसा भी डाउट हो। फिर से आगे देख रहा है डायरेक्ट इनडायरेक्ट है। He told the compere, he told the compere to start the program then. अच्छा, कंपेयर की बात करें यहाँ पर, कंपेयर कोई नाउन कोई है, मैं तो कंपेयर कुछ और समझ रहा था। ध्यान रखिएगा इस सेंटेंस में ऑप्शन जो हो जाएगा he said to the compere start the program now, आसान है। एटीन नंबर पढ़ते हैं। हाँ देखते हैं सेंटेंस में कह रहा है कि the door bell interrupted. अब देखो the door bell, the door bell interrupted, interrupted किया, किसको इंटरप्टेड किया? चेन ऑफ थॉट्स, जो चेन ऑफ थॉट्स थे उसको इंटरप्टेड किया। किसके चेन ऑफ थॉट्स? मेरे चेन ऑफ थॉट्स को इंटरप्ट किया। मी, अच्छा ध्यान दीजिएगा यहाँ पर अगर चेन ऑफ थॉट्स ना होता तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर मी हो जाता, the door bell, the door bell interrupted me सही हो जाता। लेकिन ये चेन ऑफ थॉट्स ना होता तो अस तो किसी हाल में हो सकता था, हम लोगों को कर सकता था, माइंड नहीं हो सकता था। The door bell interrupted, अब यहाँ पर हमारा बेस्ट ऑप्शन माई हो जाएगा क्योंकि ये आपको the door bell, the door bell interrupted, मैं सही से प्रोनाउंसिएट कर रहा हूँ, the door bell interrupted my chain of thoughts, मेरे जो चेन ऑफ थॉट्स जो मेरी थी, मैं जो सोच रहा था उसको उसने इंटरप्ट किया, तो मेरे चेन ऑफ थॉट्स को इंटरप्ट किया। क्या इंटरप्ट किया? डोर बेल इंटरप्ट किया। तो ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा यहाँ पर। Moving on next 19 number question. इस सेंटेंस को देखना बड़ा अच्छा है, बहुत अच्छा सेंटेंस है। Select the most appropriate option to fill in the blanks. Fill in the blank का सेंटेंस है। As the bonsai, as the bonsai dies it is trimmed, it is trimmed. Trimmed मतलब जानते हो ना, काट देना, छांट देना। जैसे नहीं बोलते जो झाड़ियाँ होती हैं उनको काटा छाटा जाता है तो ट्रिम किया जाता है। बाल को भी हम ट्रिम करते हैं, हमने छोटे कर देते हैं, काटा देते हैं उस टाइप से। तो as the bonsai dies it is trimmed from time to time to stop it from growing too big. बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ने से रोकने के लिए, बहुत ज़्यादा बढ़ने से रोकने के लिए उसे टाइम टू टाइम क्या किया जाता है, ट्रिम किया जाता है। तो एज द बोनसाई क्या हो जाएगा यहाँ पर, हैड ग्रोन पास्ट, ना ना सेंटेंस जो जनरल बात कर रहा हो वो प्रेजेंट की बात कर रहा है, तो यहाँ पर प्रेजेंट की बात करो तो प्रेजेंट के लिए हम यहाँ पर लगाएंगे ग्रोज। अच्छा ग्रू पास्ट की बात कर देगा, बिल ग्रो फ्यूचर की बात करेगा, नहीं हो सेंटेंस की मीनिंग नहीं होगी। यहाँ पर हमारा बेस्ट ऑप्शन है वो है ग्रोज। ग्रोज ही क्यों रहेगा, क्योंकि बॉन्साई यहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट है और सिंगुलर वर्ब कैरी करेगा। मूविंग ऑन नेक्स्ट, फिर से हमें देखना active passive, give him clear instructions on how to reach your house. तो लेट हिम भी हमारा गिव है, आपका इंपरेटिव सेंटेंस आपको पता ना, वो सेंटेंस जो हमारा वर्ब से स्टार्ट होते हैं वो इंपरेटिव सेंटेंस होते हैं। तो इंपरेटिव सेंटेंस है, इंपरेटिव सेंटेंस का पैसिव बनाना है आपको, तो option number third best option है, let him be given. Twenty number one, twenty first कह रहा है कि हमारा फिर अगेन डायरेक्ट इनडायरेक्ट है, the manager said to his staff don't be late for work. तो यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन जो आपका हो जाएगा फोर्थ ही हो जाएगा, the manager told his staff not to be late. Moving on next, twenty two number बढ़िया क्वेश्चन है, अप्रोप्रिएट सिनोनिम हमें देखना है। हेल्पलेस, हेल्पलेस मतलब क्या होता है, एक हेल्पलेस इंसान, असहाय इंसान, जिसका कोई सहायता ना करने वाला हो, असहाय इंसान हो, डाउन ट्रोडन टाइप के लोग होते हैं ना, दबे कुचले लोग जिनके असहाय होते हैं, गरीब दबे कुचले लोग होते हैं उस टाइप के। हेल्पलेस असहाय, हेल्पलेस हो जाएगा। अनफाउंड, अनफॉर्चुनेट भी बोल सकते हो इसके लिए, लकलेस भी बोल सकते हो, अनलकी बोल सकते हो। तो इसका सिनोनिम जो हो जाएगा वो अनलकी हो जाएगा। फॉर्चुनेट, हैप्पी, अनटाइडी मतलब कि गंदा, फॉर्चुनेट और हैप्पी तो आपको पता होगा। हेल्पलेस का जो हमारा सिनोनिम हो जाएगा वो अनलकी हो जाएगा। तेईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि the company is giving a promotion to all the efficient workers. Efficient worker मतलब कुशल लोग, तो इसका पैसिव में बनाना है। Company is giving a promotion, अरे कैसे बनाओगे, the company is giving what a promotion to all efficient workers, to all efficient workers उठा लो, all efficient workers are being given, present sorry present continuous tense है, इसका पैसिव बन जाएगा, आसान है। ट्वेंटी थर्ड नंबर का फोर्थ हो जाएगा। मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ कि अगर आपको डाउट हो रहा है एक्टिव पैसिव नरेशन में तो आप हमें कमेंट करके बताइए, मैं उस पर आपको सेपरेट वीडियो बना दूंगा, आसान हो जाएंगी चीज़ें। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि, अ, हमें फिर से देखना है, एरर देखना है। मानो यूजुअली is getting up, देखो is getting up तो ये सेंटेंस पहले ही में देखना है। जब भी सेंटेंस की प्रेजेंट की बात करें और किसी के हैबिट के बात करें तो हमें हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में यूज करते हैं, क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस बना ही इसीलिए है किसी चीज़ की, किसी के हैबिट के बारे में बात करना, जनरल सी चीज़ के बारे में बात करना, जो डेली होती है उन चीज़ के बारे में बात करना, तो उसके लिए प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस बना है, इसीलिए वो बना है। तो मानो सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसीलिए जो वर्ब आएगी वो सिंगुलर आएगी। तो मानो यूजुअली अक्सर is getting up ना होकर क्या हो जाएगा, मानो usually gets up, gets up at six o'clock in the morning.
तो मानो यूजुअली इज़ गेटिंग ना होकर, अच्छा ग्रामेटिकली सेंटेंस में कोई एरर नहीं है, लेकिन लॉजिकली कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग ये सेंटेंस पूरी तरह से गलत है, क्योंकि सेंटेंस में मानव की हैबिट के बारे में बात की जा रही है और हैबिट जब भी डिस्क्राइब की जाएगी वो हमेशा सिंपल प्रेजेंट में बात की जाएगी, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में बात की जाएगी। किसी की भी हैबिट के बारे में अगर बात किया जाएगा तो वो और सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट इंडेफिनिट में बात किया जाएगा। तो मानो यूजुअली गेट्स अप, ना कि इज़ गेटिंग अप। तो Manav usually gets up at six o'clock in the morning, sentence में एरर हो जाएगी, याद रखिएगा। लास्ट सेंटेंस देखते हैं इस आज की स्लाइड का। इसमें हमें एंटोनिम दिखाना है हॉरेंडस। हॉरेंडस मतलब क्या होता है ना, बड़ा ही भयानक, भयावह, हॉरेंडस, हॉरेंडस, इसका ध्यान दीजिएगा, बड़ा ही भयानक, भयावह, हॉरिफाइंग हो जाएगा इसका। फ्राइटफुल सिनोनिम हो सकता है। डाउंटिंग टास्क होते हैं ना, बड़े ही भयानक, डराने वाले, खतरनाक, डाउंटिंग। स्पाइन चिलिंग, स्पाइन चिलिंग देते देखा होगा आपने, स्पाइन चिलिंग। फॉर्मिडेबल भी हो सकता है यहाँ पर। इंटिमिडेटिंग तो आपको पता है ना, बड़ा ही डराने वाला। तो इसके सिनोनिम्स सारे हो जाएंगे। इसका फिर हमें क्या दिखाना है, एंटोनिम दिखाना है। तो जो चीज़ डरावनी होगी उसका एंटोनिम खुश होने वाली होगी, प्लेजेंट हो जाएगा इसका। ऑफुल मतलब दर्द भरा, श्रूड चालाक, गैस्टली मतलब बहुत ही भयंकर, खतरनाक। तो प्लेजेंट इसका एंटोनिम हो जाएगा। सो थैंक यू क्लास। आप उम्मीद करेंगे कि ये जो थोड़ा शोर हुआ है उसको आप एडजस्ट करेंगे। एक्चुअली बगल में कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है मकान में, तो वो सब काम होता रहेगा, अब उनको तो रोक नहीं पाएंगे। बाकी मिलते हैं 25 के बाद आगे अगली स्लाइड में। Thank you very much.